आज का हमारा टॉपिक है mean and variance of geometric distribution जिस पर हम लोग एक problem लेंगे और हम देखेंगे कि अगर हमारे पास random variable x जिसके अंदर हम लोग क्या करवाते हैं हमारे पास experiment की जो हमारे पास कर रहे होते हैं values को store कराते हैं जिने हम x से लेते हैं वो हमारे पास क्या कर रहा हूँ हो जिमेक्री distribution को follow कर रहा हूँ जिमेक्री distribution को हम कब कहते हैं के random variable हमारे पास follow कर राये जब हमारे पास कोई ऐसा experiment हो जिसे हम लोग तब तक perform करते रहें जब तक क्या हो हमारे पास first success नहीं आ जाए यानि मेरे पास जब तक first six six नहीं आती मैं वो experiment किये जा रही हूँ for example जैसे के हमारे पास dice होता है हम लोग जैसे लुडों में हम लोग use करते हैं खिलते हुए और मैं तब तक बारी करती रहती हूँ जब तक मेरे पास first six नहीं आता मतलब मेरे पास जब first time six नहीं आता है तो मेरी क्या होता है मेरे पास मैं बारी कर सकती हूँ गीटी को चला सकती हूँ तो वो मेरी first success है तो मैं तब तक उसे करती रहूँ तो मैं throw करती रहूँ dice को तो मेरा ऐसा experiment को मैं क्या कहती हूँ कि वो मेरे पास क्या है वो geometric distribution को follow कर रहा है जिसमें मैं success को represent करती हूँ किसे small p से और मेरे पास इसका जो probability distribution function है मैं वो हमारे पास क्या है वो हमारे पास इस form का होता है p into q x minus 1 जबके x की values कहां से होती है 1 से लेकर infinity तक और x मेरे पास किसको store कर रहा है कौन सी values को first success नहीं आ गया यानिके 6 नहीं आ गया तो हम लोग कहते हैं कि वो geometric distribution को follow कर रहा है हम देखेंगे कि अगर हमारे पास ऐसा random variable है जो geometric distribution को follow कर रहा है तो मीन और variance उसका किस तरीके से निकाल सकते हैं तो उसके लिए हम एक problem लेंगे यह हमारे पास एक problem है जिसमें क्या given है the file gets corrupted with probability 0.8 when it is downloaded from a website के एक file है जिसे हम लोग क्या करें है download कर रहे हैं किसी website से और वो corrupt हो जाती है हुने कि इसकी probability क्या है 0.8 है हमारे पास what is the expected number and variance of downloads to get an uncorrupted file तो हमारे पास जो expected number क्या है यानि expected से हमारी क्या मुराद होती है यहां पर हमारी मुराद होती है mean, हम mean को कहते हैं और variance हमारे पता है spread को देखना होता है variance कहते हैं हम उसको हमारे पास यह simple variance है तो हमारे पास क्या है देखना है किसके लिए number of downloads के लिए अन्य कितनी दफा में डाउनलोड करना पढ़ेगा उस फाइल को कि हमारे पास uncorrupted file आ जाए तो हमारे पास यहां पर क्या है हम देख सकते हैं कि file को अगर हम एक दफा भी download कर लेते हैं ठीक है, अगर हमारे पास जो है, हम लोग यहाँ पर अगर इसको लिखते हैं इस तरीके से, कि फाइल को अगर मैं एक दफा भी डाउनलोड कर लेती हूँ, तो मेरे पास क्या है, मेरे पास वो मेरी सक्सेक्स होगी, काम्याबी होगी, कि मैंने अनकरप्टिट फाइल को एक होगी, कि मेरा पास जो रेंडम वेरियेबल एक्स है, यहाँ पर अगर इसको हम लिखें, कि मेरा रेंडम वेरियेबल एक्स है, वो क्या कर रहा है, वो फॉलो करता है, जिसको मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, GEO जिमेक्रिट डिस्टिबिशन को विट पैरमीटर P, पी के साथ क्या कर रहा है, उसको मेरे पास फॉलो कर रहा है, मेरा रेंडम वेरियेबल एक्स, तो मेरे पास जो एक्स है, बेसिकली वो क्या शो कर रहा है, नमबर ऑफ टाइम्स जितनी दफा मुझे जो है डाउनलोड करना पड़ा है, अन्करप्टिट फाइल को लेने के लिए, और P मेरे पास यहां पर क्या है, P है probability of uncorrupted file, ठीक है, कि uncorrupted file की जो probability मेरे पास बनती है, वो मेरे पास क्या है, तो यानि डाउनलोड करने की जो बन रही है, P उसको रिप्रेजेंट कर रहा है, जबके हमें यहां पर क्या given है, file gets corrupted with probability 0.8, यानि probability of corrupted file, जो कि 0.8 है, तो यह म जिसे हम Q से represent करते हैं, और यह हमारे पास किसके बराबर होता है, यह हमारे पास बराबर होता है, 1-P के होता है, और इसको हम लोग यहाँ पर इस तरीके से भी लेते हैं, यह दोनों इस तरीके से होते हैं, तो यहाँ पर हमारे पास जब given है, हमें पता चल गया कि x जो है वो geometric distribution को follow कर आए और हमें expected number और variance शाहिए तो हम लोग simply क्या use करेंगे कि हमें पता है जैसे हम previous video में देख सुके हैं कि अगर कोई random variable geometric distribution को follow करता हो तो हम उसका mean अगर इसको हम यहाँ पर लिखें simply हम किस तरीके से ले सकते हैं उसका mean हमारे पास आजाता है 1 by p आजाता है इसी तरीके से अगर कोई random variable हमारे पास follow कर रहा हो तो उसका variance शो है वो हमारे पास क्या आएगा वो हमारे पास simply q divided by p square के बराबर होता है तो यहाँ पर हम सबसे पहले क्या करेंगे p की value निकाल लेंगे तो इसको हम लिखते हैं यहाँ पर हम लोग p की value को सबसे पहले compute करते हैं जो के हमारे पास 1 minus q के बराबर है और q हमारे पास यहाँ पर क्या given है 0.8 तो हम लोग क्या करेंगे simply हम लोग करेंगे 1 minus 0.8 करेंगे तो हमारे पास क्या आजाएगा हमाँ पास आजाएगा 0.2 आजाएगा तो expected number के लिए हम इसको यहां पर put कर देंगे इस value को तो हमाँ पास 1 divided by 0.2 आजाएगा और यहां पर variance के लिए हम इसके अंदर values को put कर देंगे तो क्या आजाएगा हमारे पास? हमारे पास आजाएगा Q हमाइ पस क्या है? 0.8 है और इसको हम लोग दिवाइट करेंगे 0.2 होल का स्क्वेर से तो जब हम 1 को ढवाइट करेंगे 0.2 से तो हमाइपस क्या ऐगा? हमाइपस आजएगा 5 दोटीज़ आजएगा यहांद एक्सपेक्ट नमबर क्या रहे है? और 0.8 को डिवाइट करेंगे तो हमाई पास आजाएगा 20 आजाएगा जैसे यहाँ पे 0.8 और यह हमने 0.2 स्क्वेर 0.04 बन राथ हमने इनको डिवाइट किया तो 20 आगया यानि इस mean से जो हमाई पास value जो है यानि x की जो value वेरी कर सकती है वो 20 हमाई पास तक वेरी कर सकती है दोनों साइट पे तो हमाई पास आज का topic क्या था? आज का topic था mean and variance of geometric distribution जिस पर हमने देखा कि अगर हमाई हमाई पास कोई random variable x जो है वो geometric distribution को follow करता हो तो हम लोग किस तरीके से उसके formulas को use करते हुए mean और variance मालूम कर सकते है